सो हेलो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं पीडब्ल्यूडी के लिए एक अलग सा वीडियो बना के लाऊंगा, जिसमें मैं ऑल इंडिया कैटेगरी से पीडब्ल्यूडी पे पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो मेरे नॉलेज के हिसाब से 40% डिसेबिलिटी माना जाता है, और ये बोर्ड गठित करता है MCC यानी मेडिकल काउंसिल कमेटी, और स्टेट वाले स्टेट में एक बोर्ड गठित करते हैं। वो अपने डॉक्टर से वेरीफाई कराते हैं कि आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के वाकई हकदार हैं या नहीं है। अगर नहीं है तो आप नहीं माने जाएंगे, आप अपनी कैटेगरी में चले जाएंगे, यानी या जनरल पीडब्ल्यूडी हैं तो जनरल में चले जाएंगे, ओबीसी पीडब्ल्यूडी हैं तो ओबीसी में चले जाएंगे। इस तरह से वो आपको वेरीफाई करेंगे, तब आपको सीट मिलेगी। पीडब्ल्यूडी में अगर कोई बच्चा है तो उसे थोड़ी भी तैयारी करा दी जाए, थोड़ी वो बच्चा मेहनत कर ले तो बहुत अच्छी जगह उसका सिलेक्शन होता है। और ये हमें अपने गवर्नमेंट को इसके लिए बहुत बहुत thank you करना चाहिए कि ये प्रथा जो चल रही है, क्योंकि इन बच्चों को एक, हमें सोसाइटी को और हमें एक स्ट्रेंथ देना चाहिए, क्योंकि ये स्पेशल बच्चे हैं और ये बहुत अच्छी और मेहनत भी करते हैं। तो ऐसे बच्चों को अगर हम समाज में इज्जत देंगे और इनको आगे लेके जाएंगे तो इससे समाज ऊपर बढ़ेगा। आज मैं पीडब्ल्यूडी बच्चों को क्या-क्या कट ऑफ पे कौन-कौन से कॉलेज मिले हैं रफली फर्स्ट राउंड बता रहा हूं, क्योंकि फर्स्ट राउंड में ही 10 लाख ऑल इंडिया रैंकिंग तक सीट अलॉट हो गई है। मतलब एस टी पी डब्ल्यू डी करीब 9,95,000। ये कितने मार्क्स पे आएगा वो मुझे खुद डाउट है, क्योंकि मेरे पास जो लिस्ट है वो 198, वो 200 मार्क्स पे लगभग लगभग 5,30,000 रैंकिंग आती है। तो 200 से नीचे, काफ़ी नीचे होगा तब ये 10 लाख आया होगा, यानी 9,95,000 तक, यानी करीब डेढ़ सौ, एक सौ दस, एक सौ बीस नंबर तक बच्चों को government MedicalCollege all India counselling से फर्स्ट राउंड में मिल जाता है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा, सब लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और आपका ये जो चैनल है वो आपका ही है, तो इसको भी इसमें के वीडियोस को लाइक करिए जब देखिए, और रिकमेंड करिए लोगों को। सब्सक्रिप्शन आप एक दो और अगर किसी अपने जानने वालों का दिला दीजिएगा तो I will be very very thankful to everyone. अब आ जाते हैं एम्स Delhi में सिर्फ 2 लोगों ने पीडब्ल्यूडी से एडमिशन लिया लास्ट ईयर जनरल में 9,227 और 18,180। ओबीसी में एम्स Delhi में 3 लोगों ने सिर्फ एडमिशन लिया। पहली रैंकिंग आई 14,102 और आखिरी रैंकिंग आई 50,392। ये ऑल इंडिया रैंकिंग है। ईडब्ल्यूएस में सिर्फ एक एडमिशन हुआ 76,349 रैंक पे, और एससी कैटेगरी में 1,43,041 आया। तो एससी ए कैटेगरी में अगर देखा जाए कितना मार्क्स लगभग रहा होगा, तो ये मार्क्स रहा होगा चार सौ, एक लाख चार सौ चालीस के आसपास, यानी S T S C category का पीडब्ल्यूडी चार सौ चालीस लाख एम्स Delhi में पढ़ सकता है। हालांकि एक ही सीट है इसलिए बहुत ज़्यादा प्रेडिक्शन नहीं कर सकता अगले साल क्या होने वाला है, लेकिन इतने पे मिला था लास्ट ईयर, तो इस साल भी लगभग मिल सकता है। जनरल में एम्स जहां पे 700 वाले को भी नहीं मिल पाता, वहां पे 9227 ऑल इंडिया रैंकिंग को मिला था अगर वो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में, यानी 630 के आसपास। और ओबीसी में 50,000 ऑल इंडिया रैंकिंग तक, यानी लगभग लगभग 545 के आसपास, 40 के आसपास रैंकिंग पे बच्चे को मिल गया था। अब आ जाते हैं आ, सारे एम्स में। उसके बाद जनरल में अगर मैं देखूं तो कुल मिला के जनरल पीडब्ल्यूडी पूरे इंडिया में फर्स्ट राउंड में 21 बच्चे थे जिनको सीट अलॉट हुआ। ओबीसी में कुल मिला के बयालीस, फोर्टी टू बच्चे थे जिनको सीट मिला। ईडब्ल्यूएस में कुल मिला के 15 बच्चे थे जिनको सीट मिला। एससी पीडब्ल्यूडी में 20 बच्चे थे और एसटी पीडब्ल्यूडी में 4 बच्चे थे। तो यानी कुल मिला के 35 हो गया, चार थर्टी नाइन, थर्टी नाइन और two fifty nine, sixty, sixty and forty two, एक सौ दो बच्चों को कुल मिला के सीट मिला है फर्स्ट राउंड में पीडब्ल्यूडी। तो यानी, और रैंकिंग बता देता हूं, जनरल में क्लोजिंग गया है तीन लाख पचासी हजार, तीन लाख पचासी हजार, यानी अगर आपके मार्क्स समवेयर अराउंड 300 के आसपास होंगे जनरल में, तो आप फर्स्ट राउंड में ऑल इंडिया के थ्रू सीट मिल जाएगी आपको, करीब करीब पौने तीन सौ, ढाई सौ के आसपास भी। ओबीसी में पाँच लाख उन्नीस हजार गया है, यानी 210 के आसपास मार्क्स होने पे ओबीसी पीडब्ल्यूडी में ऑल इंडिया में आपको सीट मिल जाएगी। और ये तो मैं एम्स की बता रहा हूँ, एम्स में ऑल इंडिया में जम्मू एंड कश्मीर आपके मार्क आपको मिल गए थे 200 नंबर पे। अगर ये आपके 200 नंबर हैं तो लास्ट ईयर फर्स्ट राउंड में ही, सेकेंड और मॉपअप में तो बहुत नीचे जा सकता है, फर्स्ट राउंड में ही जम्मू एंड कश्मीर में 200 नंबर के आसपास वाले बच्चे को एम्स मिला था, जम्मू कश्मीर का एम्स मिला था। ओपन सीट होता है, किसी भी स्टेट से जा सकते हैं। उसके बाद एम्स ईडब्ल्यूएस में पाँच लाख चौवालीस हजार में एम्स रायबरेली मिला था। पाँच लाख चौवालीस हजार का मतलब भी वही हो गया आपका लगभग एक सौ अट्ठानबे, एक सौ पंचानवे मार्क्स पे। S C P W D नौ लाख बासठ हजार पे एक एम्स देवघर मिला था, नौ लाख बासठ हजार पे एम्स देवघर। और अगर देखा जाए एस टी पी डब्ल्यू डी, तो एस टी पी डब्ल्यू डी आप लोग को मिला नौ लाख पंचानवे हजार पे एम्स ऋषिकेश। नौ लाख पंचानवे हजार ऑल इंडिया रैंकिंग पे आपको एम्स ऋषिकेश मिल जाता है। ये एम्स की सीटें 102 मैंने जो बताई वो एम्स की सीटें, यानी एम्स में 102 बच्चों को अलॉट हुआ, पूरा नहीं, I am sorry. और आ जाते हैं पूरा।
एसटी में पूरे इंडिया में सिर्फ छः बच्चों को अलॉट हुआ। ओपनिंग रैंक थी एक लाख बावन हज़ार बयालीस और क्लोजिंग थी नौ लाख पंचानवे हज़ार चार सौ इक्यावन। एससी कैटेगरी में कुल 44 स्टूडेंट थे जिनको सीट मिला। आखिरी बच्चे को मिला छह लाख दस लाख तीस हजार पाँच सौ पे G I M S Greater Noida, G I M S Greater Noida पे उस बच्चे को। और ई डब्ल्यू एस में 52 बच्चों को मिला, आखिरी बच्चे को मिला नौ लाख छियालीस हजार सत्ताईस रैंक पे ऑल इंडिया, जिसको आर I am S Andhra Pradesh में मिला। ओबीसी में कुल मिला के 169 स्टूडेंट को अलॉट हुआ सीट पूरी फर्स्ट राउंड में। ओपनिंग 14,102 एम्स न्यू Delhi और क्लोजिंग दस लाख उनचास हजार पच्चीस में रंग राज्य राया MedicalCollege आंध्र प्रदेश। और जनरल में 9,227 आपको बताया एम्स Delhi और नौ हजार नौ लाख इकसठ हजार सात सौ बत्तीस पे तमिलनाडु में मिला था। ये ओवरऑल ऑल इंडिया के बारे में मैंने बता दिया। फर्स्ट राउंड है। देखा जाए तो अगर आपके 200 मार्क्स भी हैं तो भी आपको एम्स मिल सकता है, अगर आपके 230 हैं तो भी एम्स मिल सकता है, अगर आपके 500 के आसपास हैं तो आपको एम्स Delhi मिल सकता है। अगर आप एससी कैटेगरी में हैं, ओबीसी कैटेगरी में हैं, 630 उसमें आपको एम्स Delhi मिल जाता है। तो इस तरह से जनरल और ओबीसी, जनरल कैटेगरी में और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में भी 600 590 के आसपास मिल सकता है। तो आप अगर PWD में है तो आप, मुझे लगता है ध्यान से फिल करिए चॉइस, ये मत सोचिएगा आपको नहीं मिलेगा, एकदम टॉप के कॉलेजेस भरिए, आपको आराम से मिलेगा। So it was all about PWD candidate. Thank you very much, bye bye, take care.